तो गुड मॉर्निंग। सो आप लोग भी किसी मिशन पे हैं कि फिजिकल फिट रहने के लिए हैं?
हम लोग फिजिकल मिशन पे हैं।
फिजिकल मिशन पे हैं। अच्छा वाह,
यदि हम फिट रहेंगे तभी तो फिट रहेगा इंडिया, तभी तो फिट रहेगा बिहार।
अरे वाह वाह वाह। तो रोज आते हैं गांधी मैदान? हम्म, कितने सालों से आ रहे हैं?
सालों से तो नहीं, अभी हम लोग सिक्स मंथ से कंटिन्यू we are continue from last six month, more than six month.
छः महीने से। अच्छा, छः महीने से आ रहे हैं।
हाँ हाँ सर, हाँ sir, yes yes yes.
हम्म, तो कैसा आनंद प्राप्त होता है गांधी में?
डेफिनेटली पहले जो हम लोग नींद सोने में लेते थे ना, पहले तो लगता था कि नहीं सही सोना ही बेटर है, बट अब लगता है कि नहीं ये बेटर है मतलब उससे।
अच्छा,
और सही में फील करते हैं अपने आप को बहुत एनर्जाइज। यहाँ के बाद जाने के बाद क्या पता आप करते हैं कि नहीं करते हैं, आपका शरीर पूरा हल्का हो जाएगा, आप दिन भर एनर्जाइज रहिएगा।
मैं तो पहली बार आया, मतलब आया हूँ, मतलब एक जब गलती से उठ जाता हूँ तो चांस मिल गया आज।
हाँ ना, वही वही। पहले हम लोग भी, ये सुनील भैया हैं, आ, ये मेरे बड़े भाई हैं, ये डॉक्टर सुशील सर हैं, ऑर्थोपेडिक डॉक्टर हैं ये।
अच्छा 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 अच्छा
और मैं फार्मा कंपनी में हूँ, मेरा अपना फार्मा कंपनी है। तो सुनील भैया का इंडस्ट्री है, इंडस्ट्रियल एरिया में, आ, वहाँ पे हाजीपुर इंडस्ट्रियल एरिया में बहुत बड़ी फैक्ट्री है, इवन पेप, पेप्सिको से भी बड़ी कंपनी है इनकी।
अच्छा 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 वाह वाह वाह।
आ, वो विद इन ये सिक्स मंथ में, मतलब वन फोर ईयर में हंड्रेड करोड़ की कंपनी अपनी बना दी है इन्होंने।
हम्म, अरे वाह वाह।
यही सुनील, यही सुनील कुमार गुप्ता है, इनकी इंटरव्यू बार बार कभी कभी आती है इनकी।
अच्छा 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 वाह वाह।
तो ये डॉक्टर सुशील सर है, इनका एडवांस सुपर क्लिनिक है, जो कि मतलब ऑर्थोपेडिक के किसी भी हॉस्पिटल में यदि आप सुशील सर का नाम ले लीजिएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि कह देगा कि उनसे बढ़िया कोई सर्जरी करता होगा ऑर्थोपेडिक में।
अच्छा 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 अच्छा, कहाँ पे है सर का क्लिनिक?
सर क्लिनिक कदम, इवन कदम कुआ नहीं, किसी को प्रॉब्लम हो सर हाजिर हैं, सही हॉस्पिटल में हाजिर है।
कदम कुआं में है। अच्छा
तो मतलब इससे एम एस है वो सर, एम एस है।
अच्छा अच्छा हम्म, अच्छा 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 वाह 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 वाह।
अरे ठीक है, ठीक।
अच्छा, तो कहाँ से पढ़ाई की सर आपने?
PMCH Patna medical college.
PMCH से, ऑर्थोपेडिक के डॉक्टर हैं आप, हैं?
जी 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 जी।
तो ऑर्थोपेडिक में जो खास कर ये घुटनों का दर्द होता है या एक्सीडेंट से जो चीज़ हो जाता है, जिसमें जॉन उपाध्याय हैं, ए के लाल हैं, आ, क्या है, B N Singh, R N Singh, R N Singh हैं।
हम्म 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 हम्म, जॉन हम्म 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 एक लाल मेरे बगल में ही है। hmm B N Singh तो गुजर गए, आर एन सिंह हैं।
अच्छा हाँ, तो, तो बहुत बड़े बड़े ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं पटना में, और तो काफ़ी ईस्टर्न इंडिया से, आसाम, बंगाल, सब जगह से लोग इलाज कराने पटना आते हैं।
जी जी जी। हम्म जी हाँ।
आपके अम, हैं?
मेरे यहाँ भी ज़्यादातर नॉर्थ ईस्ट के ही हम्म हम्म।
अमूल्य अमूल्य जी भी हैं। हम्म?
मेरे यहाँ भी ज़्यादातर आसाम के ही, नॉर्थ ईस्ट के ही पेशेंट रहते हैं।
अच्छा
आसाम, नेपाल से आता है मरीज, भूटान से आता है, बांग्ला इवन कभी कभी बांग्लादेश से भी आता है।
हड्डियों को स्वस्थ रखने के लिए इस तरह का जो गांधी मैदान टाइप का जो माहौल है, इसमें आना कैसा, मतलब कोई कुछ खास असर करता है कि जैसे इस मिथ है?
जी। बहुत कुछ खास नहीं, हंड्रेड परसेंट असर करता है और सही असर करता है।
हम्म।
हड्डी को न्यूट्रिशन जो मिलता है उसको आप काम लेते हैं तब मिलता है।
हम्म।
अगर हड्डी से काम नहीं लीजिएगा, चलते फिरते नहीं है, फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, तो हड्डी आपका कमज़ोर होती जाता है। जिस तरह कोई चीज़ को यूज नहीं करते हैं ना तो रखे रखे ख़राब होता है, उसी तरह हड्डी को है कि आपको वर्क लेना है, उसको काम करना है, चलिए फिरिए, फिजिकल एक्टिविटी करिए, ठीक है, व्यायाम करिए, जो भी है काम करिए, तो आपका हड्डी स्वस्थ रहता है।
अच्छा।
उससे हड्डी में कैल्शियम आता है, ये फिर मजबूत होता है, फिर निकलता है, डैमेज होता है।
अच्छा अच्छा।
उसको रेगुलर जो है उससे काम लीजिए और डाइट लीजिए। डाइट में हड्डी के लिए, कैल्शियम के लिए सबसे बेहतर सोर्स है दूध का सेवन करिए। दूध में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम होता है, कैल्शियम लीजिए। ये सुबह का अभी जो धूप है आठ नौ बजे का, ये देखने लग रहा है, इसमें डायरेक्ट विटामिन डी मिलता है आपको। विटामिन डी और कैल्शियम दोनों हड्डी के लिए अमृत के समान है। लेते रहिए, हड्डी आपका स्वस्थ रहेगा। सुबह में थोड़ा एक घंटा बस दीजिए, दिन भर अपना काम करिए, जो भी करना है करिए।
तो क्या है संदेश पटना वासियों के लिए और भारतवासियों के लिए?
सुबह उठिए, सुबह उठिए, किसी पार्क में, मैदान में टहलिए, एटलीस्ट चार से पाँच किलोमीटर टहलिए, चालीस पैंतालीस मिनट टहलिए।
अच्छा।
कोई जिम जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई एक काम करने की ज़रूरत नहीं है, बस दिन भर अपना जो करना है करिए।
So have a nice day. I am Vimal Chunni. You are watching Bihar View.
Thank you,
Once again I will like to introduce yourself.
thank you, thank you, thank you.
एक बार फिर से इंट्रोड्यूस कर दीजिए अपने।
Myself doctor Sushil Kumar Singh, I am a orthopaedic surgeon. I am practising in Kadam Kuan Patna as a orthopaedic surgeon.
Thank you sir, have a nice day. मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आप अपना परिचय बताइए।
मेरा नाम सुनील कुमार गुप्ता है। मेरी एक छोटी सी स्नैक्स की कंपनी है, औद्योगिक क्षेत्र है हाजीपुर में, उसी में ब्रिटानिया के ठीक सामने हमारी छोटी सी यूनिट है और हम स्नैक्स बनाते हैं।
अच्छा। जी जी जी। अच्छा। क्या स्नैक्स में क्या बनाते हैं?
लाइक जो ट्रेडिशनल फूड जिसको स्नैक्स बोलते थे, दाल मोठ जिसको बोलते थे, नमकीन, वो बनाते हैं।
अच्छा अच्छा।
लाइक कुरकुरे, रिंग्स, पफ, प्राइम्स, मतलब मोर देन फिफ्टी एस बनाते हैं प्रोडक्ट बच्चों के लिए।
मकई का भी कोई आइटम बनाते हैं?
हाँ हाँ, वो मकई का भी बनाते हैं ना। उसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो मकई चावल ही होता है, जो बिहार में बहुत मात्रा में पाया जाता है।
तो आपने अपना शुभ नाम बताया?
सुनील कुमार गुप्ता।
सुनील कुमार गुप्ता।
जी जी जी।
तो सुनील जी, बिहार में जो है लोग काफ़ी बात करते हैं ये कि बिहार में कुछ हो नहीं रहा है, व्यापार व्यापारी को जो औद्योगिकरण है, इंडस्ट्रीज नहीं आ रही हैं।
हाँ हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
कैसे आप तो एक बिजनेसमैन हैं, कैसे देखते हैं बिहार को?
नहीं ठीक है, ये पुरानी बात है कि लोग इंडस्ट्री नहीं लगा रहे थे, यहाँ के लोग बाहर इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, बाहर का लोग यहाँ नहीं आ रहे थे।
पर पिछले 10-15 साल में बहुत कुछ माहौल बदला है और समय लगता है, एक दिन का चीज़ नहीं है, ये काफ़ी काफ़ी टाइम लगता है।
अच्छा।
अगर आज गुजरात गुजरात बना है तो उसके पीछे 25-30 साल 40 साल से लोग लगा हुआ है तभी गुजरात बना है।
अच्छा।
महाराष्ट्र इसलिए बना है कि महाराष्ट्र पिछले 35-40 साल से लोग लगा हुआ है। बिहार में भी बदलाव शुरू हुआ है, बहुत सारी इंडस्ट्री आई है, जैसे कि ब्रिटानिया ने यहाँ पे काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया है, पार्ले ने किया है, आईटीसी ने किया है, गोदरेज ने बहुत इन्वेस्टमेंट किया है। अभी पेप्सिको का वरुण बेवरेज का बेगूसराय में बहुत बड़ा यूनिट लग रहा है। तो इन इन्वेस्टमेंट आया है, ऐसा नहीं है कि नहीं आया है, पर हाँ जितना आना चाहिए था नहीं आया। पर अभी नया हमारे उद्योग मंत्री शाहनवाज जी काफ़ी मेहनत कर रहे हैं और I hope कि और भी इंडस्ट्री आएगी और आने वाले दिनों में बहुत कुछ बदलेगा।
गांधी मैदान में है इस वक्त, कैसा लगता है गांधी मैदान में आना?
जी जी।
क्या अंतर है बाकी जगह जाने से गांधी मैदान में आना?
देखिए, मैं मैं तो स्पोर्ट्समैन रहा हूँ पहले, काफ़ी स्वस्थ था, पर इतना भाग दौड़, इतना बिजनेस का इतना प्रेशर है कि आना छूट गया था।
हम्म, हम्म,
पैसा के चक्कर में, बिजनेस के चक्कर में शरीर को भूल गया था।
हम्म।
तो इस कोरोना काल ने वापस आ, मेरे को यहाँ गांधी मैदान आने के लिए मजबूर किया। मेरा वेट 110 किलो, 105 किलो हो गया था अभी, और लास्ट आठ महीने में मैंने 15 किलो रिड्यूस किया है, आठ आठ महीने में। और दो साथी हैं हमारे, एक डॉक्टर सुशील जी और ये छोटा भाई मेरा शक्ति सिंह। इन लोगों की वजह से मैं आज गांधी मैदान में रेगुलर पिछले आठ महीना से रेगुलर आ रहा हूँ।
अच्छा।
और सुबह पाँच बजे यहाँ आता हूँ, इन लोगों के साथ दो ढाई घंटा यहाँ पे बिताता हूँ। और इसके साथ साथ खान पान भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
अच्छा।
इसके साथ साथ आपका खाने पे ज़रूर कंट्रोल होना चाहिए।
अच्छा।
आपको उतना ही खाना चाहिए जितना आपको ज़रूरत है, बाकी बाकी लोगों के लिए छोड़ देना चाहिए। तो मैंने ये ये जो यहाँ लगाया ना, इससे शारीरिक तो स्वस्थ ज़रूर हुआ, मानसिक रूप से भी बहुत मजबूत हुआ। एक
तो क्या है बिहार वासियों के लिए संदेश?
संदेश है कि अब सब माहौल वापस से अच्छा हो रहा है, सब उसी एनर्जी के साथ उठे, सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक करे, योगा करे और नया एनर्जी के साथ नया बिहार को फिर उस ऊंचाई पे ले जाए, देश को उस ऊंचाई पे ले जाए। लेकिन सुबह ज़रूर उठे, योग ज़रूर करे और योग करेंगे तो आप ज़रूर स्वस्थ रहेंगे, मन से भी और शरीर से भी।
So thank you very much.
Thank you, thank you,
I am Vimal Chunni and you are watching Bihar View.
thank you, thank you Vimal ji, Vimal ji.
Thank you sir, thank you, have a nice day. So देखिए, काफ़ी अच्छा टाइम बीत गया गांधी मैदान में। लोग अपना अपना काम कर रहे हैं और मैं जो है वो लोगों को डिस्टर्ब कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी पता नहीं मैं आ पाऊँगा कि नहीं रोज़। लेकिन जो लोग।